नमस्कार। हम सभी पर महाराज जी का आशीर्वाद और बजरंग बली जी की कृपा सदैव बनी रहे। नाम जप की महिमा को बहुत ही कम लोग जान पाते हैं और कम ही ऐसे भाग्यशाली लोग होते हैं जो नाम जप के वास्तविक अर्थ और उसके महत्व को जान पाते हैं, उसे अनुभव कर पाते हैं। और कहा भी जाता है कि इस कलयुग में नाम जप से ही आपका बेड़ा पार हो सकता है। और सबसे बड़ी बात, नाम जप इतना आसान है कि इसे किसी भी बड़ी विद्या के बिना भी किया जा सकता है। कहने का अर्थ है कि इसे कोई भी कर सकता है, बस उस व्यक्ति की श्रद्धा सच्ची होनी चाहिए और ईश्वर पर उसका पूरा भरोसा होना चाहिए। जब आप नाम जप करते हैं तो उसका धीरे-धीरे प्रभाव दिखना शुरू हो जाता है और आप भगवान से पूरी तरह जुड़ जाते हैं। आप भक्ति के अर्थ को समझ पाते हैं और अब भगवान को महसूस कर पाते हैं। तो सबसे पहला लक्षण जो होता है वो ये होता है कि आपको अपने इष्ट की अनुभूति होने लगती है, फिर चाहे वो स्वप्न के माध्यम से हो या फिर किसी और माध्यम से। आप अपने इष्ट की अनुभूति बड़े ही आसानी से कर पाते हैं और यही सबसे बड़े लक्षणों में से एक है। और ये सब नाम जप से ही संभव हो पाता है, क्योंकि नाम जप बहुत ही प्रभावशाली होता है और आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लाता है। आप किसी का भी नाम जपें, किसी भी ईश्वर का, कोई भी आपके इष्ट हो, चाहे राम हो, राधा हो, कृष्ण हो, नाम जप से आपकी ज़िंदगी एक सही दिशा में चलने लगती है। और जब आपकी ज़िंदगी एक सही दिशा में चलेगी तो आपका नाम जप और ज़्यादा सिद्ध होने लगेगा। दूसरा लक्षण ये होता है कि जो व्यक्ति नाम जप करता है वो अकेले रहना पसंद करता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा समय ईश्वर को देना चाहता है और नाम जप करना चाहता है। उसे दिखावे की दुनिया पसंद नहीं होती और ना ही वो खुद दिखावा करता है और ना ही वो दुनिया को ये दिखाने की इच्छा रखता है कि वो कितना बड़ा भक्त है और उसके अंदर कितने ऐसे गुण हैं। वो अपनी पूजा, अपनी भक्ति को अपने और ईश्वर तक ही सीमित रखता है और जब वो अकेला होता है तो उसे कभी भी अकेलापन अनुभव ही नहीं होता, क्योंकि वो अपने साथ ईश्वर को महसूस करता है, उनकी उपस्थिति को अनुभव कर पाता है। तीसरा लक्षण ये होता है कि जो व्यक्ति नाम जप करता है उसके मन में बहुत से प्रश्न आते रहते हैं कि वो कौन है, वो क्यों इस धरती पर आया है, उसके जीवन का क्या उद्देश्य है, क्या उसकी भक्ति सही दिशा में जा रही है। उसके मन में ऐसे बहुत सारे सवाल चलते रहते हैं और जैसे-जैसे उसे इन सवालों का उत्तर मिलने लगता है तो वो भक्ति के मार्ग में आगे ही बढ़ता चला जाता है और भक्ति उसके जीवन का एक ऐसा हिस्सा बन जाती है जिसके बिना उसका जीवन ही संभव नहीं होता। चौथा लक्षण, चौथा लक्षण ये होता है कि नाम जप करने वाला व्यक्ति थोड़े गंभीर स्वभाव का होता है। ऐसा व्यक्ति चंचल नहीं होता, वो गंभीरता से अपने आप का अध्ययन करता है, अपने बारे में जानने की कोशिश करता है, वो ईश्वर को समझने की कोशिश करता है और जितना वो खुद को और ईश्वर को समझता चला जाता है उसकी भक्ति उतनी ही बढ़ती चली जाती है और उसका पूरा जीवन ही ईश्वर को समर्पित हो जाता है। भगवान ही उसके जीवन का सबसे बड़ा सहारा होते हैं और उसके एक सच्चे साथी और एक सच्चे मार्गदर्शक होते हैं। मैं आशा करती हूँ नाम जप के विषय में ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। इस अंक को हम यहीं विराम देते हैं, मिलते हैं अगले अंक में। तब तक के लिए जय श्री राम, जय बाबा की।